जय Jay Shri Ram, एक ही नारा एक ही नाम,
Jay Shri Ram, Jay Shri Ram, जय श्री।
देखिए, वो जो हिंदुत्व के ऊपर जो काम करते हैं योगी जी और मोदी जी, उन लोगों का जो व्यक्तित्व है और जो हिंदुत्व के लिए जो उन लोगों का जज्बा है वो देख के मुझे बहुत अच्छा लगा।
राम, Jay Shri Ram,
सियापति श्री रामचंद्र की सियापति श्री रामचंद्र की
जय, जय।
दोस्तों आज हम हैं Bihar में और Bihar के गोपालगंज में, और गोपालगंज से मैं पटना निकल रहा था तो रास्ते में ये फ्रेम में जैसे आप मेरे साथ में देख पा रहे हैं, ये जो है आसाम से आ रहे हैं और ये बाइसिकल राइडर हैं और ये तीनों लोग हैं और ये जा रहे हैं Ayodhya, इसलिए कि बाईस जनवरी को रामचंद्र जी का जो है प्राण प्रतिष्ठा होना है, तो ये उसमें शामिल होने जा रहे हैं। और आइए मैं इनसे बात करता हूं कि ये कब का चले हैं और क्या इन लोगों की जो है साइकिलिंग कैसी रही और ये कब तक पहुंच जाएंगे। और इनसे मैं बात करता हूं, काफ़ी भीड़ लगी हुई है चूँकि हम लोग हाईवे पे हैं, तो मैं बात करता हूं इनसे। क्या नाम होगा आपका?
Jay Shri Ram. मेरा नाम आदित्य दे है, मैं असम का रहने वाला हूँ, सोनितपुर डिस्ट्रिक्ट एंड जिला सोनितपुर। ओके,
कब के निकले हैं आप लोग घर से?
हम लोग घर से 31 दिसंबर को निकले थे और हमें 15-16 तारीख तक पहुंचना है Ayodhya.
आपके यहाँ से Ayodhya कितना किलोमीटर है?
हमारे वहाँ से 1300 प्लस किलोमीटर है।
जी, तेरह सौ प्लस, लगभग तेरह सौ पचास किलोमीटर के आसपास है। साढ़े तेरह सौ किलोमीटर से ये लोग जो है साइकिल से इतनी ठंडी में ये लोग आ रहे हैं, तो कहीं ना कहीं लोगों को जो है हौसला अफजाई लोग कर रहे हैं रास्ते में, जहां जो मिल रहा है। हम लोग भी इन लोगों को सलाम कर रहे हैं कि ये जो है साथ में, ये विशेष है, ये साथ में अपने देश की शान तिरंगा, तिरंगा है, ये देख, देख पा रहे हैं आप वीडियो में। और ये Jay Shri Ram, Jay Shri Ram का भी झंडा है और तिरंगा भी है, और ये साथ में लेके और जो है Jay Shri Ram के नारे भी लगा रहे हैं। आप लोग नारे वारे भी लगा रहे हैं जी, थोड़ा सा नारा हो जाए एक बार।
जी ओके। जय Jay Shri Ram, जय Jay Shri Ram, जय Jay Shri Ram, एक ही नारा एक ही नाम,
Jay Shri Ram, Jay Shri Ram, Jay Shri Ram, Jay Shri Ram, Jay Shri Ram,
एक ही नारा एक ही नाम,
Jay Shri Ram, Jay Shri Ram,
एक ही नारा एक ही नाम, Jay Shri Ram.
Jay Shri Ram,
ये लोग बहुत खुश हैं अपने आप में और दूरी ज़्यादा तय किए हैं। और एक साथी हैं इनके, तीन लोग हैं साथ में, मैं इनसे भी बात करता हूं। क्या नाम होगा आपका?
Jay Shri Ram, मेरा नाम है विश्वजीत शील।
जी कितना खुश है?
जी,
बाईस तारीख को, बाईस जनवरी को जो है प्राण प्रतिष्ठा हो रही है और राम जी पाँच सौ साल के बाद वापस आ रहे हैं अपने घर, तो उस पर क्या कहेंगे आप?
क्या बोलो, कुछ बात नहीं, कोई बात, बात ही नहीं है इस खुशी से, इसलिए हम लोग साइकिल लेके जा रहे हैं।
साढ़े तेरह सौ किलोमीटर आप साइकिल से आ रहे हैं, इतनी खुशी है।
जी जी जी, इस खुशी से, हाँ, इतना खुशी है, हाँ
हाँ, अभी यहाँ तक आपको तेरह दिन हो गया।
जी हाँ, मतलब तेरह दिन हो गया हम लोग साइकिल लेके राइडिंग कर रहे हैं, बारह दिन हो गया, एक दिन स्टे किया हम लोग, इसलिए हम लोगों का तेरह दिन है साइकिल लेके ऑन the way है कि जी।
हाँ, और क्या कहेंगे?
और क्या कहेंगे, आ, cycle जो पास इतना दिन के बाद हम लोगों का मंदिर आ रहा है, आ, ये तो हम लोगों का खुशी है। और हम लोगों का जनरेशन में जो हम लोगों का एज का लड़का है तो उन लोगों को मैं बोल रहा रहता हूँ बाइक लेने के वजह से आप लोग cycle लीजिए, cycle लेके फिट रहिए, घूमिए जी, स्वस्थ भी रहेंगे।
स्वस्थ भी रहेंगे।
क्योंकि आपके इधर का आपका मौसम क्या हो गया है, बाइक लेके सब एक्सीडेंट हो जाता है, मर जाता है, इस वजह से माँ बाप का जो भी है दुख लगता है, इसलिए हम लोग बोल रहे हैं cycle लीजिए, घूम घूमिए, लोकल एरिया में घूमिए, बाहर नहीं आना चाहिए, यही मैं बतलाऊँगा।
आप Bihar में आए हैं, Bihar का नाम सुने होंगे आप, Bihar ये प्रदेश जो है Bihar है, तो Bihar में आप आके गुजर रहे हैं Bihar में, तो Bihar के लोग जो मिल रहे हैं आपसे किस तरीके के हैं और कितना प्यार मिल रहा है Bihar में आपको?
जी जी हाँ, इतना प्यार मिला हम लोगों का बिगिनिंग से बहुत अच्छा गया अभी तक तो।
जी।
हम हम लोग अभी यूपी बॉर्डर में है, शायद थोड़ी देर बाद हमको यूपी जी जी हाँ, तो अभी तक हम लोगों का इतना प्यार मिला।
कुछ देर के बाद यूपी बॉर्डर आ जाएगा।
हम लोग कल इधर आ, की गोपालगंज में यात्री होटल में रुके थे, इधर के इतने इतना प्यार मिला और क्या बताऊँ।
एक और चीज जो लोग देख रहे होंगे कहीं ना कहीं उनके मन में सवाल होगा कि ये लोग साइकिल से आ रहे हैं, इतना दूर से असम से आ रहे हैं, तो कहीं ना कहीं खाने पीने की व्यवस्था, रुकने की व्यवस्था आप लोग कैसे करते हैं?
हम लोग एक्चुअली रुकने के व्यवस्था जो है हम लोगों का आ, सामने या होटल या मंदिर, मतलब हम लोग ज़्यादातर मंदिर में रुकते हैं, सब हो जाता है राम जी के भरोसे। हम लोगों का ये आ, सब कुछ है अंदर, ये टेंट रहता है, ये टेंट में हम लोग रहते हैं, उसके बाद टूल है और अंदर बहुत कुछ है जी।
और कोई सहयोग रास्ते में लोग किस प्रकार की आपका सहयोग कोई करता है कि नहीं रास्ते में, किसी भी प्रकार का जो चाहे आप, इसलिए कि Ayodhya जा रहे हैं, प्रभु श्री राम के नगरी उनके घर जा रहे हैं, तो किसी प्रकार की सेवा आप लोगों के साथ यहाँ की जनता करती है कि नहीं?
करता है।
किस प्रकार की सेवाएं आपको मिलती है रास्ते में?
बहुत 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 हम लोग का जो रास्ते में मिलता है, भैया कुछ खा लो, ये कर लो, हम लोग बोलते हैं आपका मर्जी जो मन आए, तो हम लोगों को बहुत सहयोग किया रास्ते में जी।
हम्म, यहाँ के लोग कैसे लगे आपको?
बहुत मज़ा, बहुत मज़ा
हम्म, अब तो आप यूपी में जाने वाले हैं।
जी। तो यूपी में जाने वाले हैं, अभी तक तो यूपी का हम लोगों को पता नहीं, एंट्री करेंगे उसके बाद ही पता चलेगा यूपी का।
हम्म,
जी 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 जी।
जरूर जरूर, बिल्कुल बिल्कुल। और कुछ कहना चाहेंगे?
और क्या बताओ, हम लोगों का, हम लोगों को जब आ, आ, आज तो हम लोग Bihar छोड़ने वाला है, तो ये तो हम लोगों के लिए नया एक्सपीरियंस हुआ जब Bihar बहुत अच्छा है। जब तक आप लोग cycle या पैदल का नहीं आगे डिस्ट्रिक्ट नहीं घूमेंगे तब तक Bihar नहीं पता चलेगा कैसा है Bihar.
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। एक और साथी हैं आपके, मैं इनसे बात कर रहा हूँ, क्या कुछ कहना है इनका?
जी।
क्या नाम है आपका?
Jay Shri Ram, मेरा नाम प्रतीक दास।
उम्र तो बहुत छोटी है आपके अभी।
उम्र मेरा ट्वेंटी प्लस है।
अच्छा, ट्वेंटी प्लस है।
ट्वेंटी प्लस।
क्या करते हैं, पढ़ाई वढ़ाई करते हैं?
पढ़ाई करते हैं, बीए फिफ्थ सेमेस्टर।
हम्म, तो आप कहाँ जा रहे हैं?
जी। हम तो असम से निकले हैं, Ayodhya जा रहे हैं।
तो रास्ते में क्या क्या आपको परेशानी आई?
देखिए, परेशानी तो कुछ भी नहीं आई राम जी की कृपा से, और उम्मीद है कि आगे भी ऐसा कोई परेशानी नहीं आएगा। तो अच्छा लग रहा है दिल में कि देखिए इतना बारह दिन हो गए हम लोगों को चलते हुए और बाकी लास्ट तीन दिन है। तीन दिन के बाद हम लोग राम जी की जन्मभूमि में पहुंच जाएंगे। दिल में बहुत एक फुर्ती है, इतना दिन का अपेक्षा के बाद राम मंदिर बना है और हम लोगों का भी इतना एक हज़ार किलोमीटर चला के आज आप लोगों का गोपालगंज आके पहुंचा हूँ और तीन दिन में Ayodhya धाम भी पहुंच जाऊंगा। बहुत अच्छा लग रहा है।
इसके पहले कभी गए थे कि नहीं Ayodhya?
इससे पहले Ayodhya नहीं गया, लेकिन पहली बार जाना हो रहा है।
पहली बार जाना हो रहा है। तो पहली बार जाना हो रहा है, वो भी राम जी के 500 सालों के बाद उनका जो है प्राण प्रतिष्ठा हो रहा है, तो पहली बार जा रहे हैं Ayodhya और वो भी सौभाग्य आपका कि प्राण प्रतिष्ठा में जा रहे हैं। तो आपको क्या लग रहा है कि ये जो युग चल रहा है, आप जो है उस प्राण प्रतिष्ठा को देखेंगे, 500 साल बाद राम जी आ रहे हैं, तो क्या महसूस हो रहा है आपको?
देखिए ये तो सब भगवान का कृपा है बोल सकते हैं। हम लोग तो इंसान है, हम लोगों का मर्जी से कुछ नहीं होता है। हम लोग वहाँ पे जा रहे हैं, इसका मतलब है राम जी ने हमें बुलाया है, इसलिए नहीं तो इतना सौ हज़ार किलोमीटर हम लोगों का चलाने का cycle मतलब इजी नहीं होता है। और हम लोग तो साइकिल राइड करते हैं, पहले नेपाल भूटान गया हूँ लेकिन बहुत थक थक चुका था, लेकिन इतना अभी एक हज़ार किलोमीटर हो गया साइकिल से, अभी तक पूरा बॉडी में एक भी प्रॉब्लम नहीं है, सब ठीक है। ठंड भी उतना नहीं लग रहा है कि यहाँ पे इतना ठंड है, सुबह थोड़ा ठंड लग रहा है, लेकिन रनिंग में जाने के बाद कुछ भी प्रॉब्लम नहीं होता है, सब राम जी की कृपा से बढ़िया चल रहा है।
सुबह जहां आपका स्टॉपेज रात में होता है तो सुबह आप लोग कै बजे निकलते हैं वहां से?
ऐसे तो नौ से दस बजे का बीच में हम लोग निकलने के लिए प्रयास करते हैं।
रात में कब तक चलते हैं आप लोग?
रात में सात बजे का अंदर अंदर हम लोग स्टे कर लेते हैं। हाँ।
तो कहाँ कहाँ रुकते हैं आप? होटल हो गया, मंदिर हो गया, कहाँ कहाँ?
देखिए ऐसे तो हम लोग मंदिर होटल होटल में रुके थे।
लेकिन ठंड का दिन है, मंदिर में रुकना है।
हाँ, हम लोगों के पास बैकअप ऑप्शन है, टेंट है, टेंट में भी रुकते हैं कभी ज़रूरत पड़ा तो।
अच्छा, हाँ।
तो और बाकी बहुत Bihar में आने के बाद हम लोग ऐसा नहीं हुआ कि होटल में रुकना पड़ा, कल सिर्फ होटल में रुका था। बाकी तो ऐसा है कि भाई आज आप तुम लोग यहाँ पे आ रहे हो तो हमारा घर में रुको, हाँ आप आ, मेरे घर में खाना खाओ, चलिए भैया आपको ये खरीद देता है। इतना प्यार मिल रहा है, मतलब किसको छोड़ के किसके पास जाओ, ऐसा हम लोगों का हो रहा है अभी, इतना प्यार मिल रहा है।
अच्छा, एक एक बात और जानना चाहूँगा, ये जो आप लोगों की साइकिल राइडिंग जो होती है, ये अभी तक आप लोगों ने कहाँ कहाँ, किस प्रदेश में जा चुके हैं आप लोग, किस देश में जा चुके हैं?
इस इस राइड में तो हम लोग आसाम से शुरू करने के बाद वेस्ट बंगाल, वेस्ट बंगाल के बाद Bihar, Bihar से अभी आप हम जा रहे हैं यूपी, तो चार स्टेट यहाँ पे कवर हो गया। और मैं 2023 फरवरी में राइड किया था आसाम से नेपाल, भूटान, दार्जिलिंग, सिलीगुड़ी, अलीपुर, कुचबिहार, ये सब मैं इसी साइकिल से कंप्लीट किया हूँ राइड। और इस बार Ayodhya.
एक चीज़ और जानना चाहूँगा, ये जो आप लोगों का कास्ट गिरता है, जो आने जाने में जो खर्च होते हैं, वो कैसे वहन होता है?
देखिए पढ़ाई के साथ साथ तो काम भी करता हूँ और अभी काम करके थोड़ा थोड़ा करके जो पैसा जमाता हूँ उसी पैसे से हम निकालते हैं। और मन में ये मेरा सोच है कि अभी जवानी है, अभी नहीं नहीं घूमूंगा तो कब घूमूंगा, फिर उम्र हो जाएगा तो घुटने का दर्द लेके तो नहीं घूम सकता ना।
शादी वादी कब करने वाले हैं?
देखिए वो तो वो भी राम जी की भरोसे, वो जन्म विवाह और मृत्यु ये तीन भगवान का लिखा हुआ है, ये मैं नहीं बोल सकता कि कब होगा। और बाकी अभी घूमने का मन है, साइकिल से घूमने से क्या होता है, अब देखिए ट्रेन से कोई लोग Bihar आएंगे, सपोज आप लोग का गोपालगंज में आए तो गोपालगंज देखेगा, लेकिन हम लोग Bihar का स्टार्टिंग से लेके एंड तक जितना देखा तो तब पता चला कि एक्चुअली में Bihar कैसा है, Bihar का आदमी कैसा है, Bihar का खाना कैसा है। वही बोलना चाहूँगा।
जी, Bihar को क्या कहना चाहेंगे लास्ट में आप?
लास्ट में यही बोलना चाहूँगा कि हाँ, यूपी एकदम स्टार्टिंग से लेके अभी एंड तक आ गया हूँ Bihar में, तो Bihar का जो प्यार है, Bihar का जो खाना है और Bihar का जो लोग है, दिल छू लिया, बहुत अच्छा लगा।
अब यूपी में जाने वाले हैं।
और सब लोगों से असम में जाके मैं ये कहूँगा Bihar ऐसा नहीं है, सब लोगों का ऐसा थिंकिंग होता है, लेकिन Bihar बहुत अच्छा है, Bihar का लोग बहुत अच्छा है।
यूपी को क्या कहेंगे, अब तो जाने वाले हैं,
अभी यूपी जाएंगे, यूपी एक्सप्लोर करेंगे, उसके बाद पता चलेगा यूपी कैसा है।
क्या उम्मीद है आपको?
उम्मीद है, देखिए Bihar अच्छा है लेकिन यूपी भी
यूपी के बारे में क्या उम्मीद है?
देखिए आदित्य योगी जी तो वहाँ का ही है और राम जी का जन्म
योगी जी को आप कितना सपोर्ट करते हैं?
हंड्रेड परसेंट सपोर्ट करते हैं।
किस काम पे उनके खुश रहते हैं आप?
देखिए वो जो हिंदुत्व के ऊपर जो काम करते हैं योगी जी और मोदी जी, उन लोगों का जो व्यक्तित्व है और जो हिंदुत्व के लिए जो उन लोगों का जज्बा है वो देख के मुझे बहुत अच्छा लगा। आज योगी जी और मोदी जी के लिए ये राम मंदिर आ, हो, मतलब प्राण प्रतिष्ठा हुआ है, नहीं तो मुझे नहीं लगता कि हम लोग आज जैसे देख पा रहे हैं कि राम जी का प्राण प्रतिष्ठा शायद ही हम देख पाते,
मतलब आपके कहने का मतलब है कि योगी और मोदी ना होते तो शायद राम जी की प्राण प्रतिष्ठा न हो पाती।
ना हो पाते। जी जी।
बिल्कुल बिल्कुल, इनका ये कहना है। और ये असम से आ रहे हैं, एक बार थोड़ा सा इनको और दिखा दीजिए सारे भाइयों को। लास्ट में एक बार आप जो है नारा बोल दीजिए जो बोल रहे थे आप लोग। आ जाइए थोड़ा सा और करीब में आ जाइए। हाँ
एक ही नारा एक ही नाम,
Jay Shri Ram, जय श्री राम,
सियापति श्री रामचंद्र की सियापति श्री रामचंद्र की Ayodhya धाम की जय, जय श्री राम, जय जय श्री राधे श्याम, जय श्री राम।
जय, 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 जय श्री राम, जय जय श्री राधे श्याम, जय श्री राम।
जी जी
वंदे मातरम, जय।
ये बहुत इन लोगों का जो है जज्बा है, इतना जो है किलोमीटर से जो है तेरह सौ से ज़्यादा किलोमीटर से जो है ये जो है साइकिल राइडिंग करके आ रहे हैं और ये अब पहुंच जाएंगे यूपी में कुछ देर के बाद और ये Ayodhya जा रहे हैं और ये जो है Bihar का इन लोगों को प्यार मिला, कई स्टेट आ, आ रहे हैं। और आप क्या कह रहे हैं इन लोगों के बारे में, इन नौजवानों के बारे में और इन सनातनियों के बारे में, और आपकी क्या राय है? अभी तक वीडियो में बने रहने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। आप जो है कमेंट बॉक्स में अपनी प्रतिक्रिया जरूर लिखिएगा, आप अपनी प्रतिक्रिया दर्ज करिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार।